हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायर शेप बना रही है, कंप्लीट स्क्वायर यहां पर आपको नजर आ रहा होगा। इस तरह के स्क्वायरिश शेप वाले लोग काफी ज्यादा हार्ड वर्किंग होते हैं और साथ ही अगर फिंगर्स भी थिक हों तो और भी ज्यादा अच्छी एनर्जी और स्टेमिना व्यक्ति को मिल जाता है। आप देख सकते हैं फिंगर्स इनकी काफी थिक हैं, हथेली पूरी तरह स्क्वायरिश है, हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी, मेहनती नेचर रहेगी। लेकिन एक चीज और देखने वाली है कि इनकी फिंगर्स की जो लेंथ है बहुत ज्यादा नहीं है, फिंगर्स की लेंथ थोड़ी शॉर्ट है। अगर आप इनको कंपेयर करें इनकी हथेली की लेंथ से, हथेली की लंबाई ज्यादा है, मध्यमा उंगली की लंबाई आप देख सकते हैं थोड़ी कम है। इस वजह से थोड़ी जल्दबाज नेचर रहेगी, डिसीजंस लेने में थोड़ी जल्दी कर सकते हैं और कई बार इस तरह के जल्दबाजी वाले डिसीजंस लेने की वजह से व्यक्ति को लाइफ में नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इनकी जो गुरु फिंगर है उसकी लेंथ ज़्यादा है यहाँ पर सूर्य फिंगर के मुकाबले। अच्छी स्ट्रॉन्ग गुरु फिंगर एक अच्छी फैमिली लाइफ देती है, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी बनाती है और इनकी नॉलेज काफ़ी अच्छी रहेगी, लीडरशिप क्वालिटीज़ भी व्यक्ति के भीतर अच्छी रहती हैं और फैमिली की हैप्पीनेस हमें गुरु की वजह से ही मिलती है। शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, कोई भी फ्ला मुझे शनि फिंगर में नज़र नहीं आ रहा, जिस वजह से काफ़ी हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी, अपनी मेहनत के बलबूते पर ये लाइफ में आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पर बात की जाए इनकी सूर्य फिंगर की, सूर्य फिंगर की लेंथ गुरु फिंगर से थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो वो सूर्य फिंगर की लेंथ भी अच्छी है, क्रिएटिविटी काफ़ी अच्छी रहेगी, सोशल जो सर्कल है इनका वो भी यहाँ पर अच्छा रहने वाला है। मरकरी की बात की जाए तो मरकरी फिंगर यहाँ पर थोड़ी लो सेट हो रही है, लेकिन साइज में ठीक है। लंबाई वाइज अगर देखा जाए तो सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है और अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से काफ़ी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस एक्यूमेन इनके अंदर रहने वाला है। थोड़ी शाई नेचर रहने की संभावना भी रहेगी। आगे आप देख सकते हैं इनकी फिंगर्स, फिंगर्स के ऊपर बनने वाले यह सीधी रेखाएं, यह एक फ्रेंडली टाइप की नेचर व्यक्ति को देती हैं। इस तरह की बारीक रेखाएं जब भी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हों तो ऐसे व्यक्ति काफी फ्रेंडली नेचर के होते हैं, काफी सोबर नेचर के होते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं इनके माउंट्स इनके बारे में क्या-क्या बतलाते हैं और इनकी लाइंस से हम क्या जजमेंट लगा सकते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ी लो सेट है, अगर आप बाकी फिंगर्स के साथ कंपेयर करें तो मरकरी को थोड़ी स्पेस कम मिल रही है, जिसकी वजह से शाई नेचर रहेगी। अदरवाइज अगर देखा जाए तो मरकरी रेखा इनके हाथ में काफी अच्छी है। आप देख सकते हैं यह जो लाइन है यह मरकरी लाइन कहलाती है। एक लंबी मरकरी लाइन व्यक्ति को एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन देती है, क्लेवरनेस देती है और साथ ही साथ कैलकुलेशंस करने की कैपेबिलिटी को बढ़ाती है। ऐसे व्यक्ति काफी एनालिटिक होते हैं, हिसाब किताब काफी अच्छा रहता है इनका और बिजनेस करने के मामले में भी काफी क्लेवर होते हैं। और इसी के साथ अगर मरकरी माउंट के ऊपर खड़ी रेखाएँ भी मौजूद हों तो और भी अच्छे गुण मिल जाते हैं मरकरी के। आप देख सकते हैं छोटी-छोटी खड़ी रेखाएँ यहाँ पर चार से पांच इस माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं, जो इनके बिजनेस एक्यूमेन को इंक्रीज करेंगी और उभरा हुआ मरकरी माउंट इन्हें काफी अच्छे रिजल्ट्स देगा। मरकरी रेखा से ही मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन होती है। ज्यादातर हाथों में मरकरी रेखा वीक होती है और मनी ट्रायंगल नहीं बन पाता, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो यह इनके हाथ में मरकरी लाइन है और इस साइड से चलने वाली जो रेखा है इसको हम भाग्य रेखा कहते हैं और जो इस तरफ को चलती है इसको हम माइंड लाइन कहते हैं। अगर यह तीनों रेखाएँ एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल बना दें तो यह बहुत शुभ फल देता है। ऐसा मनी ट्रायंगल जिनके भी हाथ में होता है ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में अपनी जरूरत से ज्यादा धन इकट्ठा कर लेते हैं। अकमुलेशन ऑफ वेल्थ का ये ट्रायंगल कहा जाता है। तो यहाँ पर काफी अच्छी अकमुलेशन इनके हाथ में वेल्थ की नजर आ रही है। आगे देखते हैं इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट यहाँ पर थोड़ा सा दबता हुआ नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं सूर्य माउंट पूरी तरह से उभरा हुआ नहीं है और सूर्य माउंट और मरकरी माउंट के बीच में मुझे एक लूप की फॉर्मेशन भी नजर आ रही है, आपको दिखाना चाहूंगा। कुछ इस तरह से घुमावदार रेखाओं से जो बारीक फिंगरप्रिंट वाली लाइंस होती हैं उनकी मैं बात कर रहा हूं। जब लूप्स बनते हैं तो यह अपने रिजल्ट्स देते हैं। तो यहाँ पर लूप ऑफ ह्यूमर बन रहा है और यहाँ पर भी एक लूप बन रहा है जिसको हम लूप ऑफ सीरियसनेस कहते हैं। अगर दोनों में से एक लूप हो तो ज्यादा प्रभावशाली हो जाता है। दोनों ही लूप यहाँ पर बन रहे हैं। लूप ऑफ सीरियसनेस व्यक्ति को गंभीर नेचर देता है, हार्ड वर्किंग कैपेसिटी देता है, और लूप ऑफ ह्यूमर अगर साथ में बन जाता है तो यह एट टाइम्स गंभीर रह सकते हैं, लेकिन ज्यादातर समय ऐसे व्यक्ति हंसमुख स्वभाव के होते हैं क्योंकि लूप ऑफ ह्यूमर व्यक्ति को हंसमुख नेचर देता है। आगे देख सकते हैं इनकी सूर्य रेखा को। यहाँ पर आप देख सकते हैं सूर्य रेखा काफी अच्छी है। बेशक सूर्य माउंट बहुत ज्यादा उभरा हुआ नहीं है, लेकिन एक लंबी सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद है जिसकी वजह से आ, काफी अच्छा नेम एंड फेम व्यक्ति को मिलता है। कोई ना कोई ऐसी क्रिएटिविटी व्यक्ति के भीतर रहती है जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति अपना नाम कमाता है, समाज में एक अच्छी प्रतिष्ठा व्यक्ति की बनती है। तो यहाँ पर लगभग अगर देखा जाए तो 35 और 36 के आसपास की एज के बाद इनकी यह रेखा एक्टिवेट होना शुरू हो जाएगी और धीरे-धीरे यह इन्हें एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल इनका बन सकता है और अच्छा फेम इन्हें मिल सकता है। आगे देखते हैं शनि माउंट को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो शनि माउंट है उभरा हुआ है और शनि रेखा थोड़ी वेवी होकर चल रही है, लेकिन इनकी जो शनि रेखा है वो चंद्र एरिया से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ रही है। इस तरह की रेखा दो तरह की इंडिकेशन देती हैं। एक तो ऐसे व्यक्ति के लिंक किसी विदेशी कंपनी के साथ हो सकते हैं या ऐसा व्यक्ति खुद ब खुद विदेश जाकर धन कमा सकता है। तो चांसेस रहते हैं फॉरेन की इनकम के किसी भी तरह से, बेशक अपने कंट्री में बैठकर ही व्यक्ति कोई ऐसा काम करे जिससे फॉरेन से इनकम हो, तो इस तरह की इनकम के चांसेस रहते हैं। और शनि रेखा इनकी अच्छी है। बीच में यहाँ पर कुछ स्ट्रगल लाइंस जरूर मौजूद हैं, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर एक लाइन टच कर रही है। तो ऐसी रेखाएं जो हल्की हैं यह माइनर अप्स एंड डाउन्स इन्हें दे सकती हैं, लेकिन एक अच्छी स्टेबल इनकम इनकी लाइफ में जरूर रहेगी। आगे देख सकते हैं इनके गुरु माउंट को। गुरु माउंट यहाँ पर उभरा हुआ है, आप देख सकते हैं गुरु माउंट काफी अच्छा और उभरा हुआ गुरु माउंट इनके हाथ में नजर आ रहा है, जो बहुत ही अच्छी चीज है। और पार्शियल रिंग ऑफ सोलोमन भी यहाँ पर बन रहा है। इस तरह का चिन्ह आपको दिखाना चाहूंगा। इस तरह का चिन्ह जब भी गुरु माउंट के ऊपर बनता है तो व्यक्ति को काफी अच्छा स्पिरिचुअल टाइप का पर्सन बनाता है और अगर यह कंप्लीट हो तो बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ में कंप्लीट रिंग ऑफ सोलोमन हो तो बहुत ही आध्यात्मिक होता है, उच्च ओहदे तक पहुंचता है, वकील, जज, टीचर, प्रोफेसर ऐसी चीज, ऐसे प्रोफेशन तक पहुंच सकता है। लेकिन अगर अधूरा भी हो तो भी इसके अच्छे रिजल्ट रहते हैं, क्योंकि यह ज्ञान को बढ़ाता है, स्पिरिचुअलिटी की तरफ व्यक्ति को अट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पर इस तरह का पार्शियल रिंग ऑफ सोलोमन बनना इनके लिए अच्छा है। समाज में मान सम्मान इन्हें मिलेगा, प्रतिष्ठा मिलेगी और यह चिन्ह इन्हें स्पिरिचुअलिटी की तरफ अट्रैक्ट करेगा। उसके अलावा जो एक और चिन्ह नजर आ रहा है वो है रिंग, वो है प्रोग्रेस लाइन। यह जो रेखा है ऊपर की तरफ बढ़ती हुई, इसको हम लाइन ऑफ प्रोग्रेस कहते हैं। गुरु माउंट तक यह पहुंच जाए तो व्यक्ति की लाइफ में काफी प्रोग्रेस रहती है, निरंतर प्रोग्रेस जो है चलती रहती है लाइफ में, जो एक बहुत ही अच्छा चिन्ह है। ओवरऑल बृहस्पति की तरफ से अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को। हार्ट की लाइन आपको यहाँ पर काफी अच्छे कर्व में नजर आएगी, साथ ही जो फेट लाइन है वो भी मर्ज हो रही है, जिसकी वजह से इनकी जो पर्सनैलिटी रहेगी वो केयरिंग टाइप की रहेगी। केयरिंग नेचर है, थोड़ी इमोशनल पर्सनैलिटी रहेगी। एक रेखा यहां से निकलकर नीचे की तरफ भी चल रही है, यह रेखा जो नीचे की तरफ चल रही है यह इन्हें थोड़ा अग्रेसिव बना सकती है, क्योंकि इनका मंगल का एरिया भी उभरा हुआ है, जिस वजह से थोड़ा गुस्सा भी रहेगा स्वभाव में, अग्रेशन भी रहेगा, लेकिन एट टाइम्स ही इनमें गुस्सा आएगा, ज्यादातर समय यह शांत स्वभाव के रहने वाले हैं।
और इनकी जो लाइन है हार्ट की, यह काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है मुझे और बीच में थोड़ी शैलो हो रही है तो माइनर प्रॉब्लम्स ब्लड प्रेशर जैसी ऐसी माइनर दिक्कतें रह सकती हैं, लेकिन कोई मेजर इशू मुझे यहाँ पर इनकी हार्ट की लाइन से नज़र नहीं आ रहा। आगे देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन यहाँ पर काफ़ी अच्छी लंबाई में और सबसे मेन चीज़ देखने वाली है इनकी माइंड की लाइन और लाइफ लाइन के बीच में काफ़ी फेयर गैप है। यह गैप व्यक्ति को रिस्पॉन्सिबल बनाता है। इस तरह का जो गैप रहता है यह इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति के ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं वो छोटी एज से ही आ जाती हैं, बचपन से ही ऐसे व्यक्ति रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाले होते हैं, या हम यह कहें कि सर्कमस्टेंसेस कुछ ऐसे बन जाते हैं कि व्यक्ति अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेना शुरू कर देता है और इंडिपेंडेंट टाइप का व्यक्ति रहता है, थोड़ा ज़िद्दी स्वभाव भी रहता है और सीधी लाइन होने की वजह से ये बहुत प्रैक्टिकल भी रहेंगे। लाइन काफ़ी लंबी है इनकी माइंड की, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफ़ी शार्प माइंड को, तेज दिमाग को। तो यहाँ पर ये सभी चीज़ें रहेंगी। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं फिश जैसा सिंबल यहाँ पर बनता हुआ, कुछ ऐसा सिंबल जो काफ़ी बड़े साइज का फिश का सिंबल बन रहा है। ऐसा सिंबल जब भी आदमी बनता है और उसका मुख जिस तरफ होता है, जैसे आप देख सकते हैं इसका मुख मुझे कुछ इस तरह से मरकरी की तरफ होता नजर आ रहा है, तो बिजनेस के जरिए यह काफ़ी अच्छा धन कमा सकते हैं, इस तरह के चांसेस रहेंगे और इवन फॉरेन ट्रैवल्स भी देता है ऐसा चिन्ह। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी लाइफ लाइन को। आप देख सकते हैं लाइफ लाइन की लंबाई काफ़ी अच्छी है। लाइफ लाइन पूरी तरह से कर्व में है और पीछे की तरफ मुड़ रही है कुछ इस तरह से। जब भी लाइन पूरी गोलाई में हो तो ऐसा व्यक्ति फैमिली ओरिएंटेड होता है, अपनी फैमिली के साथ काफ़ी अच्छे अटैचमेंट रहती है और साथ में एक रेखा का बाहर निकलना और यहाँ से भी एक रेखा का बाहर निकलना, ये रेखाएँ इंडिकेट करती हैं फॉरेन ट्रैवल्स को, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल को। ट्रैवलिंग काफ़ी अच्छी रहेगी इनकी लाइफ में। शुक्र एरिया काफ़ी उभरा हुआ है जिसकी वजह से कामुकता तो रहेगी ही, साथ ही साथ कुछ ऐसी रेखाएँ जो यहाँ पर लाइफ लाइन तक पहुँच रही हैं, यह थोड़ा हेल्थ को डिस्टर्ब कर सकती हैं मिडिल एज में चलकर। और अगर देखा जाए तो इनकी जो एज है काफ़ी लंबी रहने वाली है क्योंकि लाइन पूरे कर्व में है तो नाइन्टी प्लस की एज रह सकती है, इवन हंड्रेड तक भी एज जाने के चांसेस बन जाते हैं जब इस तरह से गुलाई में रेखा हो। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोग्रेस की लाइंस ऊपर की तरफ चलती हुई यहाँ पर जो राउंड थर्टी फाइव से शुरू हो रही हैं, थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी फाइव, इवन फोर्टी फाइव से आगे भी अच्छी प्रोग्रेस यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ। लाइफ में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस रहेगी। शुक्र एरिया के ऊपर इस तरह की बारीक रेखाएँ फैमिली की तरफ से मिलने वाली वरीज को दर्शाती हैं। थोड़ी बहुत वरीज इन्हें फैमिली की तरफ से लाइफ में निरंतर बनी रह सकती हैं।
और अगर देखा जाए चंद्र एरिया, चंद्र एरिया के ऊपर शॉर्ट ट्रैवल की भी काफ़ी सारी लाइंस हैं। लॉन्ग ट्रैवल के लिए तो जो चिन्ह है मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। उसके अलावा आप देख सकते हैं ऐसी आड़ी रेखाएं जो शॉर्ट ट्रैवल्स भी देती हैं और इस तरह की रेखाएं व्यक्ति को थोड़ा सा तनाव भी दे सकती हैं, चंद्र एरिया को थोड़ा सा वीक करती हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।